तमिलनारू के कुनूर में भारत ने अपना जावाज, एनिक वर सी एस टी जी हाँ विपिन दावत साथ को खो दिया है काफी कुछ भारतिय सेना में इनके नाम इतिहास रहा है भारतिय सेना को हाई टेक करने में और तमाम तहर से दुश्मन देश को उसकी ओकात दिखाने में जिस तरह से विपिन गुपता जी का योगडान रहा है विपिन जी का उसको लेकर पुरा देश आज उन्हें याद कर रहा है इस वक्त हमारे साथ अनिल गुपता जी हैं आप एक्स बिर्गेडियर हैं सर जिस तरह से हाथसा हुआ को नूर में किसी ने भी सोचा नहीं था कि हम इतने बड़े महांच शक्स को खोड़ेंगे सबसे पहले जान चाहेंगे आपकी पर्तिक्रिया क्या है शुद हाथ से वे देखें बहुत ही दुखत गटना है जी शर्दों में विया नहीं कीज़ा सकती है क्योंकि इस दुखत गटना में ना सरफ हमने अपने चीफ ऑफ डिविन स्टाफ को खोया है बलकि उनकी चरंपत नहीं और उनके साथ दो ऐसे अफसर जो की उबर्टुए सितारे थे वार्टे सेना के और पांच ऐसे जानबाज कमा जो कि पर्सनल स्क्राइस स्क्रोटी ऑफसर थे उनको भी अमने खोया है एर्काफ्ट का क्रू को खोया है जी बहुत ही दुखत गटना है चाहिए पहली वारी यह प्यास में हुआ होगा कि एक सेनाद्यक्ष ते साथ साथ उतकी दरमपत में भी एक हलिकाप्र क्रेश में यह जी यह थे वह हमारी केंगे हैं यह बहुत ही दुखत गतना है अचैंद दिखाया swords द हमें कि वो शुरु से लेकिन पहले ही पहले उचे लगवार्व होजी हम होग के एक हम्रग चैहन नहीं होते हैं और रहे एजन गो औपसर इप हमानिकोशर और फिर as a star officer है चाहे ब्रिगेडर है और मेजरनल हर काम पर हर समय पर हुआ उन्होंने कुछ नहीं कुछ निया दिया वो बहुत दूर दर्शी सोच रखने वाले जेनल थे अनुबवी जेनल थे हर किसम का अनुबव था हुआ उनको चाहे वो चाहे लाइन अफ कंट्रोल का था चाहे लाइन अफ एक्शल कंट्रोल का था या फिर किन्वेंशन वाक्यक का था हर किसम का अनुबव रखते थे बहुत पड़ते थे इसलिए उनकी विजन जो है बहुत दूर की थी उन्होंने युएसे के अंदर कमाने जनल स्टाफ पोर्स भी किया फॉर्ण रामिज सा ट्रेडिंग भी की और हर मैं कहूंगा कि हर उदे में हर वक्त जहां भी वो रहे उन्होंने ना सरफ सेना को योगदान दिया बलकि जो उनके आसपास के लोग होते तो उनका भी मांजीत लेते थे एक बड़े ही खुश मिजाज के व्यक्ति थे बिलंचार थे असके मिलते थे दूसरों का दुम्दर्द यहाँ उसको समझते थे इंपटि जो है निके सेना के अंदर इंपटि बहुत कर्म होती है लेकिन वह ऐसे एक अफसर ते ऐसे दिकारी थे तो कि इंपटि में काफी प्जीव करते थे लोगों की यात्मा को आपनी आत्मा समझते थे लोगों की तकलीफों को अपनी तकलीफ समझते थे और उनको दूर के में मदद करते थे तो मैं तो कहूंगा बहुत ही हीरा जो है बात के सिरा ने खो दिया है इसके साथ यह भी का जाता है कि अधिकुचाई वाले स्थान पर युद्ध और आतंगवाद विरोधी गतिविधियो की खासा जानकारी उनके पास रहती थी अनुबवा बहुत है उनके पास इसके साथ था की चीद आज जो है वो अपने आपको सक्षब जही समस्ता है उंचे इलाके में लड़ने के लिए उसको पाते सेनाने गरवान के अंदर और इसका पूरा श्रे जो है इसकी पूरी सोच जो है इसके पीछे पूरा जो प्लैनिंग है बहुत जनल वितन रावत का था तीकि चैनल वितन रावत मेरे से जुनियर थे हमने कभी साथ में सर्विस नहीं की लेकिन मैंने उनको देखा है काम करते हुए जब वो जहांपे में किश्मीर के रिस बारा मोला में नाइंटिजन के कंवांडर थे मैंने उन्हेंसे मुलाकात कि थी मां उन से मिला था उसके बाद मैं तो रिटार हो गया लेकिन वो सेना में रहे और कहीं जगेंपे सेमिनार्स के अंदर को यू cog सेमिनार इसे लेते थे सेमिनार में कटके इससा भी लिये हैं और मुझे बहुत ही खुशी होती थी कि एक ऐसे होनार जन्र थे जो कि इंट्वेंट्री ओफसर होने के बावियूद टिकनोलोजी दी फूचर वार्फियर। और किस परकार आप दुश्मन को सर्प्राइज कर सकते हैं, किस परकार आप अंपर्डिक्टबिलिटी ला सकते हैं अपने लिडाई में, इस परकार की चीद में वनका ध्यान बहुत ज़ादा होता था जे, बिल्कुल सर, आपने ठीक करा, क्योंकि ये भी का जाता है कि उन्हें वेर्टा और विश्चिस थेवा के रिए प्रिस्कृत भी क्या गिया, जिसमें UISM, ABSM, YSM, SM, तमाम जो बड़े प्रशस्ति पत्र थे, वो उनको मिले थे, सरिक रास्त में काम करते हुए दो बार उन को गर्व है उनके ओपर, हजारों साल नर्गिस रोती है अपनी बेनूरी पे, बड़ी मुश्किल से चमन में होता है दिदावर पैदा, जैसा ये दिदावर जनल विपिन रावत थे, ऐसे लोग जादा बिरले ही होते हैं, बार बार नहीं मिलते हैं, और जनल विपिन राव स्टाफ उन्होंने जो जॉइंट में इसकी तरफ काम किया, तीनों सेनाओं को एकठा लाने की तरफ काम किया, उन्होंने जो तीनों सेनाओं की, जो हाई डिफेंस और्गनेशन है भार के सेना की, उसको ठीक करने की विवस्ता की, किस परकार सेना और सिविल के बीच में लि हाई डिफेंस और्गनेशन के बहुत बड़ा योगदान हा उनका इसके लिए वह हमेशा याद किया जाएंगे और अभी जो थेटराइशन हो रही थी सेना की वाजिव थेटर कमांज बन रही थी उसको वो चाहिए जनदवाजी में न किया जाए और उसे हमें अपनी भार के क फकर करते थे और इसलिए उन्होंने भार के सेनाओं को आप मेबरों बनाने का भी एक लेक्शन रही रखा था जे और मेक इन इंडिया मेड इन इंडिया और हर किसम से वह डिफेंस के अद्वेंस के अधियर कुपमेंट थी कहीं सो के तरीफ चीजों को उन्होंने इने बहुत बहुत शुक्रिया थे बातीत के लिए तमाम जंग करें देने के लिए पंजाब के इसकी बुरू को